ओम शान्ति, 16 मई 2021, अव्यक्त बाबदादा के महावाक्य, ओरिजनल डेट, 31 डिसेंबर 1987, नया वर्ष, बाब समान बनने का वर्ष, आज, त्रिमूर्ती बाब, तीन संगम देख रहे हैं, एक है बाब और बच्चों का संगम, दूसरा है यह युग संगम, तीसरा है आज वर्ष का संगम, तीनों ही संगम अपनी अपनी विशेष्टा का है, हर एक संगम परिवर्थन होने की प्रेणा देने बाला है, संगम युग विश्व परिवर्थन की प्रेणा देता है, बाब और बच्चों का संगम, सर्व स्रेष्ट भाग्यें, एवं स्रेष्ट प्राप्तियों की अनुभूती कराने वाला है, वर्ष का संगम नवीन्ता की प्रेणा देने वाला है, तीनों ही संगम अपने अपने अर्थ से मेहत्व रखते हैं, आज सभी देश विदेश के बच्चे विशेश पुरानी दुनिया का नया वर्ष मनाने के लिए आई हैं, बापदादा, सभी साकार रूपधारी वा आकार रूपधारी बुद्धी के विमान से पहुँचे हुए बच्चों को देख रहे हैं, और नय वर्ष मनाने की डाइमंड तुल्य मुबारक दे रहे हैं, क्योंकि सब बच्चे हीरे तुल्य जीवन बना रहे हैं, डबल हीरो बने हो, एक तो बाप के अमूल्य रतन हो, हीरो डाइमंड हो, दूसरा हीरो पार्ट बजाने वाले हीरो हो, इसलिए बाप दादा हर सेकिंड, हर संकल्ब, हर जनम की अविनाशी मुबारक दे रहे हैं, आप स्रेस्ठ आतमाओं का सिर्फ आज का दिन मुबारक वाला नहीं, लेकिन हर समय स्रेस्ठ भाग्य, स्रेस्ठ प्राप्ति के कारण, बाप को भी हर समय आप मुबारक देते हो, और बाप बच्चों को मुबारक देते, सदा उडती कला में ले जा रहे हैं, इस नई वर्ष में यही विशेश नवींता जीवन में अनुभव करते रहो, जो हर सेकिंड और संकल्प में बाप को तो सदा मुबारक देते हो, लेकिन आपस में भी हर ब्राह्मन आत्मा वा कोई भी अंजान अज्यानी आत्मा भी संबंध वा संपर्क में आए, तो बाप समान हर समय हर आत्मा के प्रती दिल के खुशी की मुबारक वा बधाई निकलती रही। कोई कैसा भी हो, लेकिन आपके खुशी की बधाई उनको भी खुशी की प्राप्ती का अनुभव कराई। बधाई देना यह खुशी की लेंदेन करना है। कभी भी किसी को बधाई देते तो वह खुशी की बधाई है। दुख के समय बधाई नहीं कहेंगे, तो हर एक आत्मा को देख, खुश होना वा खुशी देना, यही दिल की मुबारक वा बधाई है। दूसरी आत्मा भले आपसे कैसा भी व्यवहार करें, लेकिन आप बाप दादा की हर समय बधाई लेने वाली स्रेस्ठ आत्माई सदा हर एक को खुशी दो। वह कांटा दे, आप बदले में रूहानी गुलाब दो। वह दुख दे, आप सुख दाता के बच्चे सुख दो। जैसे से वैसे नहीं बन जाओ, अज्ञानी से अज्ञानी नहीं बन सकते, संसकारों के वस्वभाव के वशिभूत आत्मा से आप भी वशिभूत नहीं बन सकते आप स्रेष्ठ आत्माओं के हर संकल्प में सर्व के कल्यान की स्रेष्ठ परिवर्तन की वशिभूत से स्वतंत्र बनाने की दिल की दुआएं वखुशी की मुबारक सदा नैचुरल रूप में दिखाई दे क्योंकि आप सभी दाता अर्थार्त देवता हो, देने वाले हो, तो इस नए वर्ष में विशेश खुशियों की मुबारके देते रहो ऐसे नहीं कि सिर्फ आज के दिन वा कल के दिन चलते फिरते मुबारक हो, मुबारक हो, यह कहके नया वर्ष आरंब नहीं करना कहना भले, दिल से कहना, लेकिन सारा वर्ष कहना, सिर्फ दो दिन नहीं कहना, किसी को भी अगर दिल से मुबारक देते हो, तो वह आत्मा दिल की मुबारक ले दिल खुश हो जाई, तो हर समय दिल खुश मिठाई बाटते रहना, सिर्फ एक दिन नहीं मिठाई खाना वा खिलाना, कल के दिन मुख की मिठाईया जितनी चाहिए उतनी खाना, सभी को बहुत बहुत मिठाई खिलाना, लेकिन ऐसे ही सदा हर एक को दिल से दिल खुश मिठाई खिलाते रहो, तो कितनी खुशी होगी? आजकल की दुनिया में तो फिर भी मुख की मिठाई खाने में डर भी है, लेकिन यह दिल खुश मिठाई जितनी चाहिए खा सकते हो, खिला सकते हो, इसमें बिमारी नहीं होगी, क्योंकि बाप दादा बच्चों को समान बनाते हैं, पर्ष में बाप समान बनने की, यही विशेष्टा विश्व के आगे, ब्रामन परिवार के आगे दिखाओ। जैसे हर एक आत्मा बाबा बाबा कहते, मधुर्ता वा खुशी का अनुभव करती हैं, वहा बाबा कहने से मुख मीठा होता है, क्योंकि प्राप्ती होती है, ऐसे हर ब्रामन आत्मा कोई भी ब्रामन का नाम लेते ही, खुश हो जाए, क्योंकि बाब समान आप सभी भी एक दो को बाब द्वारा प्राप्त हुई विशेष्टा द्वारा, आपस में लेंदेन करते हो, आपस में एक दो के सहयोगी साथी बन, उन्नती को प्राप्त कराते हो, जीवन साथी नहीं बनना, लेकिन कारिय के साथी भले बनो, हर एक आत्मा अपनी प्राप्त विशेष्टाओं से आपस में खुशी की लेंदेन करते भी हो, और आगे भी सदा करते रहना, जैसे बाप को याद करते ही खुशी में नाचते हैं, वैसे हर एक ब्रामन आत्मा को, हर भ्रामन याद करते रूहानी खुशी का अनुभव करे, हद की खुशी का नहीं, हर समय बाप की सर्व प्राप्तियों का साकार निमित रूप अनुभव करे, इसको कहते हैं, हर संकल्प वा हर समय एक दो को मुबारक देना, सबका लक्षय तो एक ही है, कि बाप समान बनना ही है, क्योंकि समान के बिना तो ना बाप के साथ सुईट होम में जाएंगे, और ना ब्रह्मा बाप के साथ राज्चय में आएंगे, जो बाप दादा के साथ अपने घर में जाएंगे, वही ब्रह्मा बाप के साथ राज्चय में उत्रेंगे, उपर से नीचे आएंगे ना, सिर्फ साथ जाएंगे नहीं, लेकिन साथ आएंगे भी, पूज्य भी ब्रह्मा के साथ बनेंगे और पुजारी भी ब्रह्मा बाप के साथ बनेंगे, तो अनेक जन्मों का साथ है, लेकिन उसका आधार इस समय समान बन साथ चलने का है, इस वर्ष की विशेष्टा देखो, नंबर भी आठ, आठ हैं, आठ का कितना महत्व है, अगर अपना पुज्य रूप देखो, तो अश्ट भुजाधारी, अश्ट शक्तियां उसी की ही यादगार है, अश्ट रतन, अश्ट राजधानिया, अश्ट का भिन भिन रूप से गायन हैं, इसी लिए, यह वर्ष विशेश बाप समान बनने का, द्रण संकल्प का वर्ष मनाओ, जो भी कर्म करो, बाप समान करो, संकल्प करो, बोल बोलो, संबंध संपर्क में आओ, बाप समान, ब्रह्मा बाप समान बनना तो सहज है न, क्योंकि साकार है, चोरासी जनम लेने वाली आत्मा है, पुज्य अथ्वा पुजारी सभी की अनुभवी आत्मा है, पुरानी दुनिया के, पुराने संस्कारों के, पुराने हिसाब किताब के, संगठन में चलने और चलाने, सब बातों के अनुभवी हैं, तो अनुभवी को फॉलो करना मुश्किल नहीं होता है, और बाप तो कहते हैं, कि ब्रह्मा बाप के हर कदम के उपर कदम रखो, कोई नया मार्ग नहीं निकालना है, सिर्फ हर कदम पर कदम रखना है, भ्रह्मा को कौपी करो, इतनी अकल तो है न, सिर्फ मिलाते जाओ, क्योंकि बाप दादा दोनों ही आपके साथ चलने के लिए रुके हुए हैं, निराकार बाप परमधाम निवासी हैं, लेकिन संगम युग पर साकार द्वारा पार्ट तो बजाना पड़ता है न, इसलिए आपके इस कल्प का पार्ट समाप्त होने के साथ, बाप दादा दोनों का भी पार्ट इस कल्प का समाप्त होगा, फिर कल्प रिपीट होगा, इसलिए निराकार बाप भी आप बच्चों की पार्ट के साथ बंधा हुआ है, शुद्ध बंधन है, लेकिन पाट का बंधन तो है न, स्निही का बंधन, सेवा का बंधन, लेकिन मीठा बंधन है, करम भोग वाला बंधन नहीं है, तो नया वर्ष सदा मुबारक का वर्ष है, नया वर्ष सदा बाप समान बनने का वर्ष है, नया वर्ष ब्रह्मा बाप को फॉलो करने का वर्ष है, नया वर्ष बाप के साथ स्वीट होम और स्वीट राजधानी में साथ रहने के वर्दान प्राप्त करने का वर्ष है, क्योंकि अभी से सदा साथ रहेंगे. अभी का साथ रहना सदा साथ रहने का वर्दान है, नहीं तो बाराती बनेंगे और नज़्दीक वाले संबंधी के बचाए दूर के संबंधी बनेंगे. कभी कभी मिलेंगे, कभी कभी वाले तो नहीं हो ना, पहले जनम में पहले राज्य का सुख और पहले नंबर के राज्य अधिकारी, विश्व महराजा, विश्व महरानी के रॉयल संबंध, उसकी जलक और फलक न्यारी होगी. अगर दूसरे नंबर, विश्व महराजा महरानी की रॉयल फैमिली में भी आ जाओ, तो उसमें भी अंतर है. एक जनम का फर्क भी पढ़ जाएगा, इसको भी साथ नहीं कहेंगे. कोई भी नई चीज एक बार भी यूज कर लो, तो उसको यूज किया हुआ कहेंगे न, नया तो नहीं कहेंगे. साथ चलना है, साथ आना है, साथ में पहले जनम का राज्य रॉयल फैमिली बन करना है, इसको कहते हैं समान बनना, तो क्या करना है? समान बनना है, वा बाराती बनना है. बाप दादा अज्यानी और ज्यानियों का एक अंतर देख रहा था, एक द्रश्य के रूप में देख रहा था, बाप के बच्चे क्या हैं, और अज्यानी क्या हैं, आज की दुनिया में विकारी आत्माई क्या बन गई हैं? जैसे आजकल कोई भी बड़ी फैक्ट्रीज वा जहां भी आग जलती है, तो आग का धुआ निकालने के लिए चिमनी बनाते हैं न? उससे सदेव धुआ निकलता है और चिमनी सदेव काली दिखाई देगी, तो आज का मानव विकारी होने के कारण, किसी न किसी विकार वश होने के कारण, संकल्प में, बोल में, इरश्या, घ्रणा या कोई न कोई विकार का धुआ निकलता रहता है, आखों से भी विकारों का धुआ निकलता रहता, और ज्यानी बच्चों के हर बोल वा संकल्प से, फरिष्टापन से दुआई निकलती हैं, उसका है विकारों की आग का धुआ, और ज्यानी तु आत्माओं के फरिष्टे रूप से सदा दुआई निकलती, कभी भी संकल्प में भी किसी विकार के वश, विकार की अगनी का धुआ नहीं निकलना चाहिए, सदा दुआई निकले, तु चेक करो, कभी दुआउं के बदले धुआ तो नहीं निकलता, फरिष्टा है ही दुआउं का स्वरूप, जब कोई भी ऐसा संकल्प आए या बोल निकले तो यह द्रश्य सामने लाना, मैं क्या बन गया, फरिष्टे से बदल तो नहीं गया, व्यर्थ संकल्पों का भी धुआ है, वह जलती हुई आग का धुआ है, वह आधी आग का धुआ है, पूरी आग नहीं जलती है, तो भी धुआ निकलता है न, तो ऐसे फरिष्टा रूप हो, जो सदा धुआई निकलती रही, इसको कहती है, मास्टर दयालू, क्रपालू, मर्सी फुल, तो अभी यह पार्ट बजाओ, अपने उपर भी क्रपा करो, तो दूसरे पर भी क्रपा करो, जो देखा, जो सुना, वर्णन नहीं करो, सोचो नहीं, व्यर्थ को ना सोचना, ना देखना, यह है अपने उपर क्रपा करना, और जिसने किया, वह कहा, उसके प्रती भी सदा रह्म करो, क्रपा करो, अर्थार्थ जो व्यर्थ सुना, देखा, उस आत्मा के प्रती भी, शुब भावना, शुब कामना की क्रपा करो, और कोई क्रपा नहीं, वह कोई हाथ से वर्दान नहीं देंगे, लेकिन मन पर नहीं रखना, यह है उस आत्मा के प्रती क्रपा करना, अगर कोई भी व्यर्थ बात देखी हुई वसुनी हुई वर्णन करते हो, अर्थार्थ व्यर्थ बीज का व्रक्ष बढ़ाते हो, वाईयू मंडल में फैलाते हो, यह व्रक्ष बन जाता है. क्योंकि एक जो भी बुरा देखता वा सुनता है, तो अपने एक मन में नहीं रख सकता, दूसरे को जरूर सुनाएगा, वर्णन जरूर करेगा, और एक का एक होता है, तो क्या हो जाएगा? एक से अनेकता में आ जाते हैं. और जब एक से एक एक से एक माला बन जाती है, तो जो करने वाला होता है, वह और ही व्यर्थ को स्पष्ट करने के लिए जिद में आ जाता है. तो वाईयू मंडल में क्या फैला? व्यर्थ. यह धुआ फैला ना? यह दुआ हुई या धुआ? इसलिए व्यर्थ देखते हुए, सुनते हुए, स्नेहे से, शुब भावना से समा लो. विस्तार नहीं करो. इसको कहते हैं, दूसरे के ऊपर क्रपा करना अर्थार्थ दूआ करना. तो तयारी करो, समान बन साथ चलने और साथ रहने की. ऐसे तो नहीं समझते हो, कि अभी यहां ही रहना ठीक है. साथ चलने की तयारी अभी नहीं करे. थोड़ा और रुके. रुकने चाहते हो. रुकना भी हो, तो बाप समान बन करके रुको. ऐसे ही नहीं रुको. लेकिन समान बन के रुको. फिर भले रुको. छुट्टी है. आप तो एवर रेडी होना. सेवा रुकाती है. वर ड्रामा रुकाता है. वह और बात है. लेकिन अपने कारण से रुकने वाले नहीं बनो. करम बंधन वश रुकने वाले नहीं. करमों के हिसाब किताब का चौपड़ा साफ और स्पष्ट होना चाहिए. समझा? अच्छा. चारों ओर के सर्व बच्चों को नए वर्ष की महांता से महान बनने की मुबारक सदा साथ रहे. सर्व हिम्मत वाले, फॉलो फादर करने वाले, सदा एक दो में दिलखुश मिठाई खिलाने वाले, सदा फरिष्टा बन दुआईं देने वाले. ऐसे बाप समान दयालू, कृपालू बच्चों को समान बनने की मुबारक साथ साथ बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते. डबल विदेशी भाई बहनों से अव्यक्त बाप दादा की मुलाकात. सदा अपने को संगम युगी स्रेष्ट आत्माई अनुभव करते हो. स्रेष्ट आत्माओं का हर संकल्प वा बोल वा हर कर्म स्वत्हे ही स्रेष्ट होता है. तो हर कर्म स्रेष्ट बन गया है ना, जो जैसा होता है वैसा ही उसका कारिय होता है. तो स्रेष्ट आत्माओं का कर्म भी स्रेष्ट ही होगा ना, जैसी समरती होती है, वैसी स्थिती स्वत्हे होती है. तो स्रेष्ट स्थिती नैचुरल स्थिती है, क्योंकि हो ही विशेश आत्माओं. ओचे ते ओचे बाप के बन गए, तो जैसा बाप वैसे बच्चे हुए ना, बच्चों के लिए सदा कहा जाता है सन शोज फादर. तो ऐसे हो, आप सबके दिल में कौन समाया है, जो दिल में होगा, वही बुद्धी में होगा, बोल में होगा, संकल्प में भी वही होगा. आप लोग कार्ड भी हाट का ले आते हो ना, गिफ्ट भी हाट की भेशते हो, तो यह अपनी स्थिती का चित्र भेशते हो ना, तो जो बाप की दिल पर सदा रहता है, वह सदा ही जो बोलेगा, जो करेगा, वह स्वत है ही बाप समान होगा. बाप समान बनना मुश्किल नहीं है न? सिर्फ डॉट बिन्दी याद रखो तो मुश्किल नॉट हो जाएगी डॉट को भूलते हो तो नॉट नहीं होता कितना सहज है डॉट बननाना वा डॉट लगाना सारा ज्यान इसी एक डॉट शब्द में समाया हुआ है आप भी बिन्दी बाप भी बिन्दी और जो बीत गया उसे भी बिन्दी लगा दो बस छोटा बच्चा भी लिखने जब शुरू करता है तो पहले जब पैंसिल कागज पर रखता है तो क्या बन जाता डॉट बनेगा ना तो यह भी बच्चों का खेल है यह पूरा ही ग्यान की पढ़ाई खेल खेल में है मुश्किल काम नहीं दिया है इसलिए काम भी सहज है और हो भी सहज योगी बोर्ड में भी लिखते हो सहज राज योग तो ऐसा सहज अनुभव करना इसे ही ग्यान कहा जाता है जो नौलेजफुल है वह सुत है ही पावरफुल भी होंगी क्योंकि नौलेज़ को लाइट और माइट कहा जाता है तो नौलेजफुल आत्माई सहज ही पावरफुल होने की कारण हर बात में सहज आगे बढ़ती है तो यह सारा गुरुप सहज योगियों का गुरुप है ना, ऐसे ही सहज योगी रहना। अच्छा, वर्दान, संशय के संकल्पों को समाप्त कर माया जीत बनने वाले विजयी रतन भव। कभी भी पहले से यह संशय का संकल्प उत्पन ना हो कि ना मालूम हम फेल हो जाएं। संशय बुद्धी होने से ही हार होती है। इसलिए सदा यही संकल्प हो कि हम विजय प्राप्त करके ही दिखाएंगे। विजय तो हमारा जनम सिद अधिकार है। ऐसे अधिकारी बनकर कर्म करने से विजय अर्थार्त सफलता का अधिकार अवश्य प्राप्त होता है। इसी से विजय रतन बन जाएंगे। इसलिए मास्टर नॉलेजफुल के मुख से ना मालूम शब्द कभी नहीं निकलना चाहिए। स्लोगन रहम की भावना सहज ही निमित भाव इमर्ज कर देती है। ओम शान्ती।